Hello and welcome back everyone. दोस्तों बात करेंगे आज आईआरएफसी शेयर के बारे में। देखिए पिछले दो तीन महीने में इसके ऊपर काफ़ी सारी वीडियोस मैंने क्रिएट करी है, दो या तीन वीडियो शायद इसमें आ, मैंने क्रिएट करी थी। कुछ लेवल्स आपको दिए थे जिन लेवल्स पे आपको इनको बाय करना था और एंटर करना था और एग्जिट करना था। तो बात करेंगे उन्हीं सभी लेवल्स के बारे में और आगे क्या हो सकता है इस शेयर में उसके बारे में बात करेंगे। अगर आपने इसको बाय किया हुआ है, होल्ड किया हुआ है, तो आपको क्या करना चाहिए, शॉर्ट टर्म ट्रेडर और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर और सबके लिए आज की इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखे बिना मत जाइएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट। देखिए आईआरएफसी दिसंबर फर्स्ट वीक में नौ दिसंबर के आसपास उस टाइम ये गिर रहा था, अट्ठाईस उनतीस, सॉरी अट्ठाईस उनतीस नहीं, तीस इकतीस के आसपास था। तब मैंने एक वीडियो क्रिएट करके आपको बताया था तीस रुपए का जो एक प्राइस है वो एक सपोर्ट जोन है, तीस रुपए से आपको एक बाउंस बैक आता हुआ दिखेगा। और वही हुआ, नौ दस दिसंबर के आसपास आया, तीस रुपए पर रुका और वहां से वापस ऊपर चल पड़ा। ठीक है, फिर तीस से छत्तीस तक आया, तेईस दिसंबर को ये छत्तीस रुपए तक आया था और छत्तीस रुपए के आसपास का ही जो लेवल था वो इसका प्रीवियस लाइफ टाइम हाई था, वहां पर इसको रेजिस्टेंस मिली और वहां से एक सेल ऑफ हमें देखने को मिला। दो तीन दिनों पहले मैंने आपको बताया था, देखिए एफ I I holidays पर जा रहे हैं, मार्केट ऑल टाइम हाई पे है, कोविड की न्यूज़ फिर से आ गई है, तो आपको बताया था एक शॉर्ट टर्म पेन रह सकता है मार्केट में, एक सेल ऑफ आ सकता है। वही इसी शेयर में हमें देखने को मिला है। फ्राइडे के सेशन में लगभग साढ़े दस ग्यारह परसेंट की गिरावट के साथ ये बंद हुआ है सत्ताईस रुपए के भाव पर। तो जो इमीडिएट सपोर्ट लेवल था इसका थर्टी रुपीज का, वो इसने देखिए अब तोड़ दिया है। जो इंस्टीट्यूशंस इसको ऊपर लेके जा रहे थे मोस्ट लाइकली उन्होंने यहाँ पे सेलिंग करी है और अपने प्रॉफिट्स बुक करे हैं। तो अब बात करते हैं आपको इसमें क्या करना चाहिए। देखिए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को तो कुछ भी फर्क नहीं पड़ता, शेयर का प्राइस कुछ भी हो। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, लॉन्ग टर्म के लिए आपने इसको चार पांच साल के लिए बाय किया था तो आप लेके बैठे रहो, प्राइस ऊपर जाए या नीचे जाए आपको फर्क नहीं पड़ता। आपने प्राइस चेक करना है तीन से चार साल के बाद, जो भी इन्वेस्टमेंट होराइजन सोच के आपने इसमें इन्वेस्ट किया था। ठीक है, शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स के बारे में बात करेंगे। देखिए शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से तीस रुपए का लेवल जो मैंने आपको बताया था एक सपोर्ट जोन है, अब वो टूट चुका है। तीस रुपए से ये नीचे निकल गया, सत्ताईस पर क्लोजिंग दे दिया। अब यहां से जितनी बार भी इसमें बाउंस बैक आएगा, जितनी बार भी यहां से ऊपर उठने की कोशिश करेगा, वापस वापस अट्ठाईस उनतीस तक अगर ये जाने की कोशिश करता है तो ऊपर सेलर बैठा है, अब सेलर एक्टिवेट हो चुका है। तीस रुपए के आसपास आता है या तीस रुपए से ऊपर निकलता है या उसके आसपास आता है, तो वहां से आप दोबारा एक सेलिंग एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से इसमें मोमेंटम अब थोड़ा चेंज हो गया, मोमेंटम डाउन साइड की तरफ हो गया और यहां से अब अगला टारगेट इसमें पच्चीस रुपए का बनता है। तो शॉर्ट टर्म के लिए अगर आपने इसको बाय किया हुआ था, आप प्रॉफिट में हो तो अपने प्रॉफिट्स बुक कर लीजिए, और अगर आप ऊपर के प्राइसेस में फंसे हुए हो तो थोड़ा सा वेट कीजिए, अगर इसमें बाउंस बैक आता है तो आपको मौका मिलेगा इसमें से निकलने का। नवंबर के महीने में और अभी दो तीन दिन पहले जो इसने हाई क्रिएट किया था छत्तीस रुपए का, उस लेवल को अभी फिलहाल इसके तोड़ पाना अगले तीन से छह महीने में थोड़ा मुझे मुश्किल लग रहा है। यहां से वापस इतनी बड़ी रैली आए और आप सोचो कि यहां से वापस शेयर बढ़ के पैंतीस या उससे ऊपर निकलेगा, तो वो अभी फिलहाल तीन से छह महीने में थोड़ा मुश्किल लग रहा है। तो शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से अगले एक दो तीन महीने चार महीने आपको इसमें एक सेलिंग प्रेशर दिखेगा। जितनी जितनी बार ये यहाँ से ऊपर उठने की कोशिश करेगा उतनी बार सेलर इसको सेल करेगा। तो शॉर्ट टर्म ट्रेडर हो तो फिलहाल अभी आप, अगर आपकी इसमें कोई पोजीशन नहीं है तो अभी इसको बाय करने की जरूरत नहीं है। अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो लॉन्ग टर्म के लिए डेफिनेटली आप इसको बाय कर सकते हो। शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स फिलहाल इस शेयर से दूर रहिए। देखिए फ्राइडे के सेशन में मार्केट काफी ज्यादा गिरी है, ऐसे में काफी सारे stocks हैं जो काफी अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे अब आ गए हैं। यहाँ से ये सेलिंग थोड़ी और कंटिन्यू रह सकती है। मार्केट निफ्टी बैंक निफ्टी थोड़ी और नीचे आ सकता है। देखिए कोविड का स्केयर अभी रहेगा, कोविड से रिलेटेड न्यूज़ है और एक अनसर्टेनिटी बहुत बड़ा इवेंट हमारे सामने है। फर्स्ट फरवरी को बजट आना है, तो ऐसे में कहां पर आपको इन्वेस्ट करना है, कौन से stocks में आप इन्वेस्ट करना है, उससे रिलेटेड एक वीडियो कल मैं क्रिसमस है कल क्रिएट करूंगा। तो क्रिसमस वाली वीडियो पे मैं आपको बताऊंगा कौन से वो stocks हैं जो मैं पर्सनली बाय कर रहा हूं इस गिरावट में और जिसको अगर आप भी चाहो तो आप बाय कर सकते हो। तो कल की वीडियो में मिलते हैं फिर, बाय बाय, टेक केयर।